ओनलाइन क्लासेज में सभी का स्वागत, सभी को नमस्कार, फर्स्ट एर एच डिपी एनिमल मनेजमेंट में आज हम नया चेप्टर, नया ध्याए 15 पंद्रमा ध्याए नवजात बच्चों की जनम से पहले और जनम के समय वाद में देखवा जन बच्चों की देखवाल का के बारे में पढ़ेंगे तो प्रीनेटल, प्रीनेटल कहते हैं जनम से पहले यह तैंत कटू सत्य है कि बच्चा बच्चियां की देख रेक उसके जनम से पूरर भी प्रारंब हो जाती है क्योंकि यदि ग्याबन पश्चों को सही है में संतुलित आहार नियन देजा जाए तो बच्चा कमजोर विक्रत अत्वामरत पैदा हो सकता है अत्वा गर्ब पात भी हो सकता है इसलिए बच्चे के जनम के पूरो निमन बातों का ध्यान रखना है आवशक है जैसे ही गर्बित होती है गाए तो बच्चे की देखवाल मां के गर्ब से शुरू होती आता है गर्बित पशों की देखवाल परसब से पूरो भी शुरू कर देनी चाहिए गर्बित पशों को गर्ब काल के अंतिम इतिमाई से संतुलित आहार अभी हमने पीछे पड़ा यह सामने आइं दे रखा था यह चार नही अे फृँनी, प्रोटीं, फडिढार जो यह प्रोटी है न फष्लएए प्रती देन। drummer बंड़ मीटि द्वेड़ आउटा क्योंकि मां के गरव में पल्रे बच्चे की विकास के लिए तथा स्वयम् के प्रजननंगों के विकास के लिए अत्रित को शुकतत व्यूर्जा की आफशकता होती है तो यह निहाता, यह आफशक है अंतिम तिमाही यानि कि अगर नौ महिने पे ब्याएगी तो छे में महिने पे जो है यह धर्ड तिमाही आगी पहली तिमाही एक से तीन तीन से छे और छे से नौ तो तीसरी जो शुरू हो जाती है तो छटे महिने से ही आपको यह जानकारी है पशुपालकम कुछ रखते हैं लेकिन जो नहीं दियान में रखता उसके लिए आउशक है गर्वित पशु को ज्यादा दूर चड़ने के लिए अपड़ खाबड ऐस समतर स्थान पर नहीं लेजामें नहीं उसे दोड़ाएं या बगामी अन्य था उसके यू यूटराइन टॉर्षन ये शायद हमने इसको यूटराइन टॉर्षन आप अच्छी तरह से तागे पढ़ोगी लेकिन इसको मैं समझा देता हूं आपको यह अवस्था जो है सेकंडियर कलास पर गाइनकलोजी में पढ़ोगी आप यूटराइन टॉर्षन क्या होता है दुमाव को तो जैसे अमने देखा कि ये दो हॉर्न है और ये यूटरॉस है आपने ये तो इसका रिप्रोड़ुक्टिव और गंस तो पढ़ लिये हैं दो हॉर्न है यहां ये यूटरॉस है तो एक राईट या लेफ्ट जनरली राइट में प्रेग्नसी है राइट में ज यह हॉर्ण बड़ा होता चला जा जाता है यह बड़ा होगा जैसे जैसे बड़ा होगा तो यह हैवी भी होता चला जाएगा। और इस तरफ ये गुमेंगा, क्योंकि ये वजनदार है, जैसे ही आपने उसको दोडाया, पसु उचला, उपड़ खापड जगें पे चलाया, जटके के साथ ये टर्न कर सकता है, यूँ, ये यूँ टर्न कर सकता है, इसको टॉर्शन कहते हैं, तो ये 45 डिग्री भी कर सकता ह ये 45 डिग्री इसको टॉर्शन कहते हैं, तो ये इस तरह से आगे आप पढ़ोगे इसके बारे में, लेकिनिए सिरफ आप समझाड़ो, इस टॉर्शन कि ये टॉर्शन होता है, तो इसमें यूट्राइन टॉर्शन हो सकता है, तथा बच्चे को रक्त पहुंचने में किठन और नाई हो सकती है तो बच्चा मम्मिफाइड हो सकता है अगर मान लो यूट्रेन आर्ट्री पे कसाव आ गया यूट्रेन आर्ट्री योग घुमेगा न तो जैसे उस पे टैंस होगी घुमाव आएगा तो ब्लड स्प्लाइड नाड आर्ट्री दबगी तो दबेगी तो प्रभीत गायों को गरब काल की अंतिम इतिमाई में जूंड से अलग रखे उन्हें लड़ने नीदे तता नेम मद युक्त मादा पशू पर चड़ने से बचावे अनने था गरव में पल रहे बच्चे को चोट लग सकती है पशू को परसब के पंदरा दिन पूरव कावें स्थानात्रित कर दें तो यह तो था प्रिनेटल अब है ड्यूरिंग पार्चुरिशन ज्याते समय नवजाद बच्चे की जनम के समय देख बाल क्या थरनी चाहिए परसब के दौरान ने तो आप परसब क्रिया में वैवदान करें और ना ही बिना आप शक्ता के मादा पश परसब क्रिया में साहिता करें परसब कर्श में निरंतर उसकी क्रियाओं को शांत वाता बढ़ने शांती पुर्वक देखते रहे हैं यदि परसब डिलीवरी पेंट शुरू हुए दो गेंटे से अधीक हो गया तो अवश्यत थोड़े चिंतत होने की जरूरत है विश्वशत तोर से उन पश्वमें में जिनके diffuse type placenta होता है diffuse type गोडी में और इसमें गाय में कोटली डिनरी होता है underline कर लेना इसको वैसे तो यह placenta तो आपने पढ़ा है diffuse type placenta गोडी जैसे क्योंकि उनमें बच्चे यह मां के placenta का समध जल्दी ही डिला हो जाता है जिससे बच्चे का रख संचार अवरुद हो जाता है तथा फोल गोड़ी के बच्चे को फोल को ऑक्सिजन की सप्लाई में वैवधान हो जाता है आता शिक्र पशू के परसो क्रिया में स्वयम अथवाचिक से द्वारा साहिता अत्यंता आपशक है गायों बैसे मैंसा कोई च आविश्थार से पड़ोगे बच्चा जो है उसका जो मूं पहले आया है इसको यूं समझ लो आपते को आगे sido आया हुए है यह पूंच पहले आई हुए तो यह सा Αप यूoshire तो यह उसका बच्चे का प्रेजेंटेशन पॉजिशन समाने नहीं हो तो तुरूंत साहिता करें उसे जितना जल्दी हो ठीक करके बच्चे को खींच कर भाहर निकाल देयाने था बच्चा मर सकता है नवजात की जनम के बाद देख वाल प्री नवजात की जनम के बाद देख वाल प्री नेटल पहला सबसे काम जो है वो रिमूबल ऑफ म्यूकस मेंब्रेन फ्रॉम नौज एंड माउथ बच्चे के नाक से और मुह से शलेशमा जिली को आपने हटाना है जो उसके ओपर जिली है नाक पे और मुह पे उसको तुर्ण तुझे है वो उसको आप हटाए में पशु पालन में कारे करने वाले पर देख व्यक्ति को पता होना चाहिए जब तक बच्चा मां के गर्व में रहे तब तक बच्चे के फेवरे कारे नहीं करते हैं बच्चे को अक्सिजन में भोजन मां के रक्त से बच्चे के नाल यानि के अमलाइकल नेवल कोर्ड कहते हैं जिसको से ही मिलती है जो ही बच्चा गर्व से बाहर आता है नेवल कोर्ड तूट जाती है मां के रक्त का संपर तूट जाता है जितना जल्दी हो ऐसा करें मां तथा पशुपालक पशुपालक करें कि बच्चे की स्वशन के रिया शिगर चालो हो जावे और इसके लिए निमनकारे करना जिरूरी है जहां तक हो जल्दी बच्चे के थूथन से शलेशमा नाक से मजल से म्यूकर जिसे फ्लेगम भी कहते हैं इसको तुरंत हटा दे में सधारनते हैं बच्चे के जनम के तुरंत बाद उसकी मां चाटने लग जाती है जो शुशन क्रियावे रक्त संचन को प्रेरित करता है यह जरूरी है, स्टिमूलेट करता है यदि पशु ऐसा नहीं करें तो बच्चे के सरीर को जूट या सुखे कपड़े से अच्छी प्रकार रगणें बच्चे को मां के सामने लिटा दें तो थोड़ा आटा या गेहों की चापड़ा दी लगा दें ताकि मां बच्चे को चाटने लग जावे तथा इस चाटने में मां की बच्चे के प्रते मात्रतों की बावना भी पैदा हो जाएगी ये प्रक्रिया पर्थम परसव है सर्द्यों में पराय करनी पड़ती है कैठा पहुक है कि यह ज़रूरी है कई बार मा गाय चुरा में चाटते हैं क्योंकि भीर बड़ी समस्य मेurn में दूदू भी नहीं है कि उसको चुंगने दिती तो पहुक्रों समस्य कड़ी हो जाती है लेट डाॉज्य में तो यह बड़ी समस्य में है टो यह चोटा ओक् уж उसको किसी तरह से बच्चे को चाटने के लिए हमने चाटने भी लगाना है उसको कि वो चाटे कई पर ऐसा फिल्ड में देखने में आया है कि जब माने बच्चे को नहीं चाटा यानि गाये नहीं बच्ची को बच्चे को तो क्या होता है कि बाद में समस्या लेटडाउन की और अगर वो उसको चाट लेती है तो यह मात्र तब उसमें पैदा होता है तो उससे क्या होता है कि यह सारे action let down अपने आप ही होता है और इससे बच्चे को भी फाइदा है क्योंकि उसमें circulation और respiration बढ़ता है यह प्रूर्शन बताए नवजात बच्चे के नाक में घास की पतली पत्ती अथवा सींक डाल कर उसे आगे पीछे करें इससे बच्चे के नाक में खुझलाट होगी और वह चिंकेगा सिनीजिंग करेगा तथा अंदर फसा हुआ म्यूकस उसके बाहर आ जाएगा यह वेरी इंपाउटर बहुत इंच बच्ची बच्ची बाद है यदि कठिन परसव किरिया रिस्टोकिया के बाद बच्चा जनम है तो हो सकता है म्यूकस फ्लूड भी फेड़े में चला गया हो आता है बच्चे के दोनों पैर हॉक जॉइंट से पकड़ करके हॉक जॉइंट मैंने आपको बताया पीछी पहले हिप जॉइंट होता है फिर स्टाइफल है फिर फिर जो है वो हॉक जॉइंट आता है तो वहां से पकड़ के बैक बच्चे को यूँ उल्टा लटका दें हॉक जॉइंट के उपर से पकड़ कर उल्टा करें तथा वक्षस तल्थोरा के रिजिन को दोनों तरफ से दबामें तथा हिला में इस क्रिया से मुकस वे फ्लूड मूवन नाक से बाहर आएगा तथा बच्छा सोचन क्रिया प्रारम करते हैं यह फिल्ड में हमने किया है कई चिगें यह काम आये वी दिविदी बहुत अच्छा है इसको नोट करें अंडरलाइं कर लें इससे भी स्वाशन करिया चालो नहीं हो तो तो तुर्ट क्रित्रम श्वाशन करिया प्रत्ति को अपनावें चिक्तच को तुर्ट बलावें अगर ये शुरू नहीं होती है तो ये प्राब्लम ही है बहुत बड़ी फिर बड़ा मुश्कल हो जाता है बच्चे को क्योंकि करत्रम शुक्रिया कब पहुंचेगी कब आएगी और ये है भी नहीं हमारे पास उपलब्द भी दिया ज्यादा इसके बाद होता है नभी को काटना इस कोड को दबा कर उसके अंदर का पदार्त बाहर निकाल दे तता इस कोड को शरीर से 2-3 संटीमीटर दूरी पर बांध दें यानि तो टॉर्णिक विट कर दें तथा इसके एक संटिमेटर निचे से जिवानु रहे दो ब्लेड से उसे काट दें अब आप यह समझें के नहीं मेरी बात को 2-3 संटिमेटर नभी से छोड़ें उसको दो से तीन सेंटीमेटर ना भी से ये ना भी है मानलो तो या दो से तीन सेंटीमेटर आप नहीं छोड़ दिया अब यहां से इसको बांध दें और फिर एक सेंटीमेटर फिर छोड़के आगे से इसको काट दें यानि कि इतनी जगें फिर छोड़ें आप कई बार तो क्या करते हैं कई बार क्या करते हैं कि उसको दूरी से ही पकड़ लेते हैं और वहां जो हैं एंटी सेप्टिक लगा करके एक तुम स्ट्रलाइज ब्लेड से उसको काटके और उसी को पकड़के उसी की गांट दे देते हैं मैंने देखा है गाउं में उसी को पकड़ा बाकी एक्ष्रा कोई दागा है हो नहीं लेते हैं इसकी समझद्धा समझे यह यूं रसी समझ लो नहीं चोर को उसरे सी के गांड लगा देते हैं हो करके गांड ? गांट लगा देने मतलब यह है कि यहां का बलड जो है वो अब बाहर महीं जाए इसको रोकड़ा नहीं पुल मिला के यह बात सिर्फ बलड नहीं चले बस इसको यह रुक जाएगा तो इसको एक सेंटीमेटर आगे जहां से आपने टॉर्णिक विट को है एक सेंटीमेटर आपने वहां टींचर आईडीन के विलियन में यह पोवीडिन लगा दें टींचर आईडीन लगा दें नभी किस संक्रण से नेविल इल नाम करोग हो जाता अगर आपने शुर्स ही निं किया तो नेविल इल नेविल क्या होता है नभी का सूच जांग छसी पढ़ जाती है नीचे गांट बन जाती है तो यह ऐसे केसिज बहुत आते हैं अब इसके बाद उसको आप खीश पिलाना खीश पिलाएंगे अब आप उसको फ्रीडिंग ओफ कलस्ट्रम खीश कलस्ट्रम जन्म के बाद मां के चारों तरह में कुछ दूद बार निकाल कर नव्यात को मां का परतम दूद जिसे खीश कहते हैं तुरंत जेल गिरने से पहले ही एन वे धनों को साफ करके पिला देवाजना चाहिए अब इस खीश के निमन फाइदे इसके यह हमने पहले भी पढ़ा है खीश में वाई-ग्लोबुलिन प्रोटीम जो से इमिनिटी देता है देखिए वाई-ग्लोबुलिन प्रोटीम होता है जो नवजात को कई बिमारियों से लड़ने की शम्ता परदान करता है वाई गुलोबुले, अंडरलाइन खीस, नवजात के पेट में गरभावास्था के दोरान 71 मल, जिसे मुकोनियम, अंडरलाइन, कहते हैं असानी से बाहर निकाल देता है मुकोनियम, लेही कहते हैं न बच्चे ने मुकोनियम, उसको बाहर निकाल देता है खीस में विटामिन A, विटामिन B कॉलिन, राइवोपलेविन, थाइमिन तथा, पेंटोनिक अमल, प्रयापत मातरा में होते हैं यह विटामिन्स हैं जो नवजात की शरीश के वर्दी के लिए जुरूरी हैं यदि नवजात को किसी भी कारण से खीस नहीं मिले तो उसे कृत्रिम खीस अन्य अन्य जो अभी तुरंत ब्याई हुई अन्य मादा उसका दूद बे अवश्य पिलामे और अगर ये भी अवलेबल नहीं है तो फिर आर्टिफिशियल खीस जो ये तियार किया जाता है ये बढामे और ये उसको पिलामे तो इसके बारे में हम कर्चर्चा जो है वो नेक्स्ट हमारे लेक्षर में करेंगे थैंक्यू भे